मीमिक्स नाम के एलियंस ने यूरोप कॉन्टिनेंट को कब्जा कर रखा है। फ्रांस में रीता व्रटास्की ने एडवांस आर्मर सूट डेवलप किए हैं, जिनकी मदद से उनकी यूनाइटेड फोर्स ने कई सारे मिमिक्स को मार दिया है। फ्रांस में हो रहे इस वॉर के यूनाइटेड डिफेंस फोर्स के general Brigham, public affair officer major William Cage को फ्रांस वार में जाने का ऑर्डर देते हैं। लेकिन केज इस वार में नहीं जाना चाहता और कहता है कि वे लोगों की जान के साथ खेलना बंद करें। जनरल केज को गिरफ्तार करने का ऑर्डर देता है और केज को वहां से बेहोश करके ले जाया जाता है। होश आने पर वह फ्रांस में सेना के अड्डे पर हथकड़ी में बंद पड़ा है, जहां उसे सार्जेंट फेरेल मिलता है। सार्जेंट फेरल मेजर कैच को बाकी सैनिकों के पास ले जाता है और वहां से वो सब एलियन से लड़ने जाते हैं। उनके प्लेन पर हमला होता है और वो नीचे कूद जाते हैं। युद्ध के मैदान में कई सारे सैनिक मारे जा रहे हैं। मेजर केज को अपना रोबोटिक आर्म सूट चलाना भी नहीं आता है। वह एलियन से बचने की कोशिश करता है। सूट के बटन दबाने से कुछ मिमिक्स को मारता भी है, लेकिन एक मिमिक्स के हमले में वह मर जाता है और वह वापस हथकड़ी में सेना के अड्डे पर फिर से जागता है और उसके साथ वही सब चीजें लूप में वापस से रिपीट होती है। लेकिन इस बार वह थोड़ा सा आगे बढ़ जाता है और सार्जेंट रीटा व्रटास्की को मरने से बचा लेता है, लेकिन खुद मर जाता है। और फिर से सेना के अड्डे पर उसकी नींद खुलती है और वही सीन वापस आता है। वह सभी को यह बात समझाने की कोशिश करता है कि हम लोग सब मरने वाले हैं, लेकिन सार्जेंट फेरल उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता और उसे फिर से मिमिक से लड़ने ले जाता है और वापस से पूरा लूप फिर से चलता है। और केज रीटा को फिर से बचा लेता है, लेकिन रीटा उसे कहती है कि जब तुम जागो तब मुझे ढूंढना। और दोनों एक ब्लास्ट में फिर मर जाते हैं। वापस से केज फिर से जागता है और इस बार वह सार्जेंट फेरल से बचकर भाग जाता है और केज रीटा को ढूंढते हुए उसके पास जाता है। वह युद्ध अभ्यास कर रही है। केज रीटा को सारी कहानी बताता है कि उसने मुझे जागने पर उसे ढूंढने को बोला है। रीटा समझ जाती है और रीटा केज को बताती है कि जो तुम्हारे साथ हो रहा है वह मेरे साथ कई बार हो चुका है, मैं भी कई बार मर चुकी हूँ। रीटा केज को डॉक्टर कार्टर के पास ले जाती है, जो एक मिमिक्स का बायोलॉजिस्ट है। कार्टर कैच को समझाता है कि तुमने पहली बार जिस मिमिक्स को मारा था वह अल्फा था। मरने पर वह अपने ओमेगा को सिग्नल भेजता है और ओमेगा अल्फा को फिर से जिंदा करता है। मरते हुए अल्फा का ब्लड तुम्हारे अंदर जाने से ओमेगा तुम्हें भी अल्फा की तरह ट्रीट कर रहा है। तुम्हें भी मरने पर ओमेगा बार बार जिंदा करके यह जंग जीतने के लिए सिग्नल भेज रहा है। हमें ओमेगा को ढूंढना होगा और उसे खत्म करने तक रोज रोज मरना होगा। फिर रीटा कैच को लड़ने की ट्रेनिंग देती है। ट्रेनिंग के दौरान वह कई बार मरता है और लूप से होकर वापस वहां पहुंचता है, लेकिन एक बार उसे ओमेगा की झलक दिखाई देती है। वो ट्रेनिंग से आगे बढ़कर फिर युद्ध में जाते हैं, लेकिन फिर से बार बार दोनों मरते जाते हैं। बार बार मौत से तंग आकर एक बार केज रीटा से दूर शहर में चला जाता है, लेकिन फिर भी उसकी मौत हो जाती है। जिंदा होकर वह वापस रीटा के पास आता है। बार बार ट्रेनिंग की वजह से केज कॉफी एक्सपर्ट फाइटर बन चुका है।
वह इस बार कई सारे मिमिक्स को मारकर सैनिकों की जान बचाता है। फिर रीटा और केज ओमेगा को ढूँढने की कोशिश करते हैं। इस बार दोनों बैटलफील्ड से आगे निकलते हैं, लेकिन मिमिक्स उन्हें वहाँ भी मिल जाते हैं और उन पर हमला करते हैं। केज उन मिमिक्स को मार देता है। वो वहाँ से आगे बढ़ते हैं और दूसरी जगह जाते हैं, लेकिन वहाँ भी मिमिक्स उन पर हमला करते हैं और उन दोनों की फिर से मौत होती है। और फिर से केज जागता है। इस बार लूप में बदलाव करने के लिए सारी चीज़ों पर ध्यान देने की बजाय सिर्फ ओमेगा को ढूँढने पर ध्यान देता है। वह कार्टर के बताएँ ब्रिज तक पहुँच जाता है, लेकिन वहाँ भी ओमेगा नहीं है, सिर्फ अल्फा मिमिक्स ही है। केज रीटा और कार्टर के पास आता है और उन्हें ब्रिज में ओमेगा नहीं होने की बात बताता है। डॉक्टर कार्टर ने प्रोटोटाइप ट्रांसपॉन्डर बनाया है जिससे अल्फा मिमिक्स पर लगाकर वेव सिग्नल द्वारा ओमेगा तक पहुंचा जा सकता है। उस ट्रांसपॉन्डर का प्रयोग करने का सोचते हैं, लेकिन प्रोटोटाइप को यूज़ करने की डिवाइस जनरल के पास है। वहां से वह दोनों जनरल ब्रिघम के पास जाते हैं। रीटा जनरल पर गन रखती है और कैच ब्रिघम को बताता है कि हम पहली बार नहीं मिल रहे हैं, मैं तुमसे कई बार इस तरह मिल चुका हूँ। तुम्हारी अलमारी में जो डिवाइस पड़ी है उसकी मदद से हम ओमेगा को मार सकते हैं। और उस डिवाइस को लेकर दोनों वहां से भागते हैं। सेना के लोग उन दोनों के पीछे पड़ जाते हैं। रीटा उस ट्रांसपोर्टर को केज के पैर में घुसा देती है, जिसके ब्लड से ओमेगा को सिग्नल मिलने से केज को उसकी लोकेशन समझ आ जाती है कि वह पेरिस में है। कैच फ्रांस में सेना के पास जाता है और सोल्जर को पूरी कहानी समझाकर अपने साथ में ओमेगा से लड़ने जाने के लिए कन्विंस कर लेता है। वो सभी पेरिस जाते हैं जहां उनका मुकाबला अल्फा मिमिक्स के साथ होता है। सारे सैनिक मिमिक्स से लड़ते हैं, तब तक केज और रीटा अल्फा तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। उन्हें कई सारे अल्फा मिमिक्स रोकने की कोशिश करते हैं, साथ ही सैनिक मारे जाते हैं। रीटा और कैच फिर भी आगे बढ़ते हैं। कैच अंडर वाटर जाकर ओमेगा तक पहुंच जाता है और उसके ब्रेन में वह डिवाइस डाल देता है। ओमेगा के फटने से सारे अल्फा मिमिक्स खत्म हो जाते हैं और फिर से एक नई लाइफ शुरू होती है। जनरल ब्रिघम पब्लिक को एड्रेस कर रहे हैं कि मिमिक्स और इंसानों की फाइट में हमारी जीत हुई। केज फ्रांस सेना के अड्डे पर जाता है, वहां उसे कोई नहीं पहचान रहा है। वह सार्जेंट रीटा के पास भी जाता है, लेकिन वह भी उसे नहीं पहचानती है।